कुछ चीजों के ऊपर पाबंदियां लगाई जा रही हैं इसकी पूरा डिटेल्ड ओर्डर आपके सामने आ जाएगा कि कौन-कौन सी चीजों पर क्या-क्या पाबंदियां लगाई जा रही हैं लेकिन ये पाबंदियां आपके लिए लगाई जा रही हैं कि सबको नमश्कार करों पिछले कुछ दिनों से करोना के केसे बढ़ने लगे हैं। देश भर में भी बढ़ रहा हैं। Dislai में भी कफी तेजी के साथ केसे बढ़ रहा है। लेकिन अच्छी बात यह है कि घ Immetion की बात नहीं है। दरने की बात बिलकुल भी नहीं है इस बार, क्यूंकि cases जो बढ़ रहे हैं, वो mostly mild cases हैं, asymptomatic cases हैं, अधिकतर cases में, ना तो अस्पताल जाने की जरूट पढ़ रही है, ना oxygen की जरूट पढ़ रही है, ना ICU की जरूट पढ़ रही है, ना ventilator की जरूट पढ़ रही है, बहुत ही mild cases हैं और बहुत ही asymptomatic cases हैं, बहुत स चीज़ की केसिस बहुत कमजोर हैं माइल्ड हैं और दूसरी ती चीज़ इस बार आपकी सरकार जो है और ज्यादा दस गुना तयार है केसिस से निपटने के लिए लेकिन फिर भी हम नहीं चाहते कि बुखार भी हो आपको आपको करोना हो किसी भी तरह का तो हम नहीं चाहते कि करोना फैले, इसलिए बार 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 अपील कर रहे हैं, आपसे सबसे अपील कर रहे हैं कि भई, मार्केट में जाओ, घर से बाहर जाओ, दफ्तर जाओ, कहीं भी जाओ, तो मास्क जरूर पहन के रखे हैं, हमें जिम्मेदार बनना हैं, लेकिन डरन पर इतना नहीं है. थोड़ा सा दुख होता है जब देखते हैं मार्केट के अंदर इतनी भीड ए मौल के अंदर इतनी भीड ए तस्वीर आती हैं वीडियो आते हैं और इतनी भीड में किसी ने मास्क नहीं पैन रखा, अगर आप अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर कौन रखेगा, जो हम जितनी सक्तियां कर रहे हैं, वो भी इसी के लिए कर रहे हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपके धर में करोना है, अभी कुछ महीने पहले हमने एक ग्रेडेड एक्षिन प्लैन बनाया था, मतलब यह कि अगर करोना इतना परसेंट हो जाएगा, तो हम यह यह चीजे बंद करेंगे, इतना परसेंट हो जाएगा, तो हम यह यह चीजे बंद करेंगे, वो इसलिए बनाया था ताकि हर बार रोज बैठके देखना ना पड़े यार यह कर दें, यह बंद करें, यह बंद ना करें, ताकि एक scientific तरीके से पता रहे कि इतना करोना हो जाएगा तो यह बंद कर देंगे, इतना करोना हो जाएगा तो यह बंद कर देंगे, उसमें हमने लिखाता कि अगर 0.5% से ज्यादा positivity rate होगा दो दिन तक लगातार, तो ऐस इसे हालात के अंदर येलो लेवल आ जाएगा एक लेवल वन आ जाएगा और उसमें हम ये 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 चीजे बंद करेंगे तो पॉइंट फाइव परसेंट से ज्यादा दो-तिन दिन से चल रहा है इसलिए लेवल वन जो है ग्रेड एक्शन प्लान का उसको लागू करने का न पाबंदियां लगाई जा रही है लेकिन ये पाबंदियां आपके लिए लगाई जा रही है मैं जानता हूँ आप सब लोग ठक चुके हैं दो साल हो गए करोना को दो साल के अंदर इतनी बार इतनी बार पाबंदियां लगी कि आप सब लोग ठक चुके हैं लेकिन क्या करे जरूरी है आपके सेहत जरूरी है आपके जिन्दगी जरूरी है इसलिए ये पाबंदियां लगाई जा रही है मेरी आपसे हाँ जोड़ के विंतिया है कि आप सब लोग इन पाबंदियों का जरूर से जरूर पालन करें जैसे मैंने बताया कि यह कोरोना बहुत माइल्ड है, हम देख रहे थे पिछले एक महीने का डेटा, एक महीने के अंदर ना तो ऑक्सीजन की खपत बढ़ी है दिल्ली के अंदर, ना ही वेंटिलेटर्स की जादा जरूरत पढ़ रही है, ना ही आईसियू के अंदर जादा लो ही ठीक होते जा रहे हैं, तो चिंता करने के जरूरत नहीं है, जिम्मेदार बनने के जरूरत है, हम मैं परस्नली व्यक्तिगत तरीके तोर पे एक एक मिनट नजर रखे हुए हूँ सिच्वेशन के ऊपर, और मैं समय समय पे आके आपके साथ बात करता रहूंगा, अगर कु इतने भारी भीड लग रही है, फिर हमें मार्केट बंद करने पड़ेंगे, वो तो अच्छी चीज नहीं है, फिर लोगों की रोजी रोटी जाती है, आपका भी वो खराब हो जाता है, तो हम चाहते हैं कि बाहर निकलें, तो मास्क पहन के निकलें, भीड ना करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालंग करें और बार बार हाथ दोते रहें